हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही टेस्टी massala fish curry की रेसिपी। आज इसमें हम रेहू मछली का यूज किए हैं। आप चाहें तो जो भी मछली, कतला, सुरमई जो भी खाते हैं आप उसका यूज कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त मसाला बनाएंगे। आप एक बार इस तरह से fish curry बना लेंगे तो हर बार इसी तरह से बनाएंगे। बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है। इस तरह से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार रेसिपी। fish curry बनाने के लिए सबसे पहले 500 ग्राम फ़िश लेंगे। तो यहाँ पर हमने रेहू मछली का यूज़ किया है। आप जो भी मछली खाते हैं, कतला, सुरमई जो भी खाते हैं उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। फ़िश यहाँ पर आप कोई भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हल्दी, लाल मिर्च, नमक और तेल से कोट करेंगे। तो यहाँ पर आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच नमक और एक चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। तो जब भी मछली बनाएं कोई भी तो ये ज़रूर आप डालें। तो इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। तो एक एक पीस में नमक, हल्दी और मिर्च लगा दीजिए ताकि हर पीस में मसालों का अच्छे से कोटिंग हो जाए। तो fish curry तो आपने हज़ारों बार बनाए होंगे और अनेकों बार खाए होंगे। मैंने भी आप लोगों के साथ कई सारी fish curry की रेसिपी शेयर की है, लेकिन आज की रेसिपी एकदम अलग है, एकदम यूनिक है और ये रेसिपी आप लोगों को इतनी पसंद आएगी कि आप सारे पुराने तरीके भूल जाएंगे और हर बार इसी तरीके से बनाएंगे। बहुत ही डिफरेंट, बहुत ही चटपटा, स्वादिष्ट बनकर तैयार होगा। तो मैंने हर पीस में मसालों को अच्छे से लगा दिया है। तो देखिए फ़िश में मसालों का बहुत अच्छे से कोटिंग हो गया है। अब इसे हम 15 मिनट के लिए रख देंगे मैरिनेट होने के लिए, ताकि मिर्च मसालों का फ्लेवर हर पीस में अच्छे से चला जाए। जब तक फ़िश मैरिनेट हो रहा है इसके लिए एक मसाला तैयार कर लेंगे। तो एक मिक्सर जार में ऐड करेंगे दो चम्मच सरसों, ये पीला वाला सरसों है, और इसका आधा ले लेंगे पोस्ता, जिसे खसखस भी बोला जाता है। एक चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच काली मिर्च, एक मीडियम साइज का प्याज ले लेंगे। मोटे टुकड़ों में कटा हुआ, पंद्रह से बीस लहसुन की कलियां, पांच हरी मिर्च ले लेंगे। आप अपने हिसाब से बैलेंस करके डालिएगा जैसा आपको तीखा पसंद है। और थोड़ा सा पानी डालकर एकदम महीन पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए इस तरह से एकदम स्मूथ पीस लेना है।
अब इस मसाला में हमें लेना है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। तो कश्मीरी लाल मिर्च से फ़िश में बहुत ही बढ़िया कलर आएगा। तो इसे मिक्स करने के बाद कढ़ाई में आधा कप सरसों का तेल ले लेंगे। ऐसे तो फ़िश सरसों के तेल में ही बनता है। तो तेल को एकदम धुएंदार गरम कर लेंगे। तो सरसों के तेल में ही बहुत ही टेस्टी फ़िश बनकर तैयार होती है, लेकिन आप इसकी जगह कोई भी तेल ले सकते हैं जो आप खाते हैं, जो आपको पसंद है। तेल बढ़िया से जब गर्म हो जाए, तेल से जब धुआं उठने लगे तो एक एक करके मैरिनेट की हुई फ़िश इसमें ऐड कर देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। तो मीडियम फ्लेम में फ़िश को जब तक फ्राई करेंगे तब तक कि फ़िश नीचे से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो फ़िश डालने के बाद तुरंत से इसे उलट पलट नहीं करना है, तीन से चार मिनट ऐसे ही छोड़ दीजिए। इसके बाद ही इसे पलटिए। तीन से चार मिनट के बाद ही दूसरी तरफ पलटना है, जब तक कि नीचे से फ़िश गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाएगा तब तक इसे हम पलटेंगे नहीं। जब नीचे से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो दूसरी तरफ पलट देंगे फ़िश को और दूसरी तरफ भी अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि ये दूसरी साइड से भी गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो लीजिए फ्रेंड्स, दोनों तरफ से हमारी फ़िश बहुत ही बढ़िया से फ्राई हो गई है। तो आप देख रहे होंगे वीडियो में बहुत ही अच्छा कलर आया है। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं। इस तरह से निकालिएगा तो जो भी एक्स्ट्रा तेल है वो कढ़ाई में आ जाएगा। इसी तरीके से सभी फ़िश फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, रेसिपी पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर मेरे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सारे फ़िश हमने इसी तरह से फ्राई कर लिए हैं। अब इसी तेल में डालेंगे पचफोरन आधा चम्मच, यानी कि पाँच साबुत मसालों का मिक्सचर। इसमें मेथी, कलौंजी, सरसों, अजवाइन रहता है। तो इसे कुछ सेकंड पकने के बाद इसमें डाल देंगे सरसों, खसखस, हरी मिर्च जो हमने पीस कर रखा था। जार में थोड़ा सा पानी डालकर क्लीन करते हुए इसमें डाल देंगे। अब इसमें दो टमाटर कटा हुआ डाल देंगे, एक से डेढ़ चम्मच नमक डाल देंगे। अब इस पेस्ट को अच्छे से भूनेंगे और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे हम भूनेंगे, अच्छे से भुनाई करेंगे ताकि सरसों का कच्चा फ्लेवर पूरी तरह से निकल जाए। तो यहाँ पर इसे छः से सात मिनट तक भूनेंगे। तो छः से सात मिनट हो गए हैं इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर भूनते हुए। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसका लुक पूरी तरह से चेंज हो चुका है, मतलब कि बहुत अच्छे से भून गया है। तो इसी तरह से आप मसालों को बहुत अच्छे से भूनिएगा। इससे क्या होगा कि करी का टेस्ट बढ़ जाएगा और सरसों का कच्चा फ्लेवर थोड़ा सा भी नहीं रहता है, बिल्कुल भी टेस्ट कड़वा नहीं लगता है। तो मसालों में बहुत अच्छी खुशबू आने लगी है।
तो आप मसालों को देख सकते हैं, पूरी तरह से चेंज हो चुका है। तो ऐसे ही मसालों को भुनना है। तो मसालों को जितना भूनेंगे उतना ही डिलीशियस fish curry बनती है। यानी कि फ़िश की ज़रूरत भी नहीं होगी, आप करी से ही रोटी चावल खा सकते हैं। इतना टेस्टी बनकर तैयार होता है इस तरह से भुनने से। तो इसमें हम पानी डाल देंगे और अच्छे से मिलाकर ढक देंगे और ग्रेवी में एक उबाल आने देंगे। ग्रेवी में उबाल आते ही इसमें हम फ्राई किया हुआ फ़िश एक एक करके ऐड कर देंगे और इसमें डाल देंगे एक मुट्ठी हरा धनिया और इसे अच्छे से मिला लेंगे और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे ढक कर पाँच मिनट ऐसे ही रहने देंगे। इसके बाद ही सर्व करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, ऊपर से भी ऊपर चटपटी चटाकेदार fish curry सरसों वाली, एकदम नए अंदाज में, नए टेस्ट में। तो एकदम खाने में बहुत ही टेस्ट लगता है। तो आपने हज़ारों बार बनाए होंगे। एक बार मेरा तरीका अपना कर देखना, सारे पुराने तरीके भूल जाएँगे और हर बार इसी तरीके से सरसों वाली fish curry बनाएँगे। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो एक छोटा सा लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक धमाकेदार वीडियो के साथ।